Hello guys, welcome to my channel Anuj Yadav. कल आपने मेरे चैनल पे पहले बार मेरा फेस देखा था, उसके अंदर मैंने आपको बताया कि इतने दिनों से वीडियो नहीं आ रही, क्या कुछ दिक्कत है। आज मैं गाड़ी के बारे में बता रहा हूँ तो मैं अपना फेस नहीं दिखाऊंगा, गाड़ी दिखाऊंगा। जो मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया था कि मैंने सेकंड सर्विस करवा ली है अपनी Grand i10 Nios sports CNG की, जिसको नहीं पता है, जो नए जुड़े हैं उनके लिए है ये। तो Hyundai के अंदर सर्विस कॉस्ट कितनी आती है उसकी बात करेंगे। मैंने ये एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर नहीं किया था, अब मैं इसको करने वाला हूँ कि कितने की सर्विस कॉस्ट पड़ती है। लोगों के अंदर मिथ भी रहता है कि Hyundai हुई, किया हुई, ये महंगी कंपनियाँ हैं, इनकी सर्विस बहुत ज़्यादा महंगी होती है, स्पेयर पार्ट महंगे होते हैं, मारुति के सबसे सस्ते होते हैं, या फिर अलग कंपनी से आप इसको कंपेयर करते हैं। तो सबको पता होना चाहिए कि भाई रीजनेबल रेट है या नहीं है। गाड़ी लेने से पहले या फिर गाड़ी लेने के बाद भी पता होना चाहिए कि खर्चा कितना बैठेगा। तो उसकी बात करेंगे इस वीडियो में, और इसके अंदर कमी की भी बात करेंगे, क्या कुछ कमी आ रही है गाड़ी के अंदर। मैं गाड़ी को आपको बाहर से दिखा देता हूँ। वैसे तो सर्विस करवाए काफ़ी दिन हो गए, लेकिन आप देख सकते हैं कोई ऐसी मेजर दिक्कत नहीं थी, लेकिन दिक्कत, एक दिक्कत मेरे को लगी इसके अंदर, दो दो मेन दिक्कत लगी। पहले तो इस टायर के अंदर से इसके अंदर आवाज़ आने लग गई थी, कैबिन के अंदर ये थोड़ा सा बजता था, मतलब अगले टायर दोनों ही आवाज़ करने लग गए थे। इसके बारे में मैंने उनको बताया कि भाई ये दिक्कत है। तो और दूसरी दिक्कत की बात करें, दूसरी दिक्कत इसके अंदर क्या थी, दूसरी दिक्कत मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरी दिक्कत, इसका एसी अच्छे से काम नहीं कर रहा था। इसका जो एयर फ्लो था ना, वो आधे से भी कम हो गया था, मतलब हवा इतनी कम आती थी। अगर आप इसको फुल भी करेंगे फैन स्पीड को तो भी एसी का फ्लो बिल्कुल नहीं था। उन्होंने बताया कि ये एसी का फिल्टर चोक हो चुका है या फिर फिल्टर ही चेंज होगा, वो हम देख लेंगे। ये मेरा कुछ एक्सपीरियंस था। उसके बाद इसकी सर्विस कॉस्ट की बात करें कि सर्विस कॉस्ट कैसी थी, फैसिलिटी कैसी थी, टाइम कितना लगा, गाड़ी कितने देर में उन्होंने मेरे को वापस कर दी। तो मैंने अप्रोक्स दो बजे के आसपास मैंने उनके पास कॉल किया कि मुझे सर्विस करवानी है, और मैं तीन बजे वहाँ पे पहुँचा था। उन्होंने कहा ठीक है आज कर देंगे, मंडे था उस दिन। तो तीन बजे मैंने उनको गाड़ी दी और चार, साढ़े चार बजे उन्होंने गाड़ी मेरे से वापस दे दी। और सारा जो इसका खर्चा वगैरह है वो मैं आपको बताऊंगा। वैसे तो रीजनेबल रेट है, इतने ज़्यादा कुछ नहीं है। तो उन्होंने मेरे को ऐसा कुछ बिल दिया जिसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा क्या क्या किस किस चीज़ की कॉस्टिंग उन्होंने लगाई है। विंडशील्ड वॉशर है और ये दो तीन चीज़ें और हैं। बी एस सिक्स का इसके अंदर ही आपको इंजन ऑयल की कॉस्टिंग इतनी है एक हज़ार तीन सौ इकतीस। बाकी ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये एयर क्लीनर है। और ये लेबर चार्जेस की बात करें तो ये तीन सौ पचहत्तर लेबर चार्जेस है, और जो फ्री सर्विस के अंदर नहीं लगाए इन्होंने। बाकी ये कुछ फाइनल अमाउंट आई थी मेरे पास अट्ठाईस सौ पचास, और राउंड फिगर करके इन्होंने इतने ही लिए थे पूरे ही, अट्ठाईस सौ पचास में से कुछ कम नहीं किए, पचास रुपये भी ले लिए।
ये बिल था, इतनी कॉस्टिंग थी, ये सर्विस कॉस्टिंग आपकी तीस हज़ार तक रहेगी, मतलब अब ये दस हज़ार, बीस हज़ार तक रहेगी। ये अभी दस हज़ार वाली थी, बीस हज़ार वाली भी इतने ही रुपए में हो जाएगी। उसके बाद इसके अंदर लेबर चार्जेस ऐड हो जाएंगे, तो उन्होंने बताया कि लगभग छः हज़ार के अप्रोक्स आपकी सर्विस पड़ेगी। इसके बाद वाली बीस हज़ार किलोमीटर के बाद वाली आपको उसके लिए ज़्यादा पे करना होगा। इतना ही आप अगर बाकी कंपनियों को देखें, मारुति के अंदर भी अगर आप कोई गाड़ी लेते हैं वैगनार वगैरह, तो उसकी भी सर्विस छः साढ़े छः हज़ार तक जाती ही है। ऐसा कुछ नहीं है कि हुंडई के अंदर भाई महंगी पड़ेगी बहुत ज़्यादा गाड़ी, गाड़ियों की पार्ट्स महंगे है या फिर लेबर कॉस्टिंग के अंदर रहती है, पार्ट्स तो लगभग सेम होते हैं, इंजन ऑयल वगैरह। लेबर चार्जेस के ऊपर बात रहती है, महंगे हैं सस्ते हैं, वो भी वेरी करता है सिटी के अंदर की, इस सिटी के अंदर लेबर चार्जेस ज़्यादा महंगे हैं। जैसे गुड़गांव और रेवाड़ी से कंपेयर करें तो गुड़गांव के अंदर लेबर चार्जेस ज़्यादा है। अगर आप मारुति से कंपेयर करें कि मारुति के अंदर, गुड़गांव के अंदर अगर आप जाएंगे तो लेबर चार्जेस के अंदर आपको वेरिएशन मिलेगी, यहाँ पे सस्ता है वहाँ पे महंगा है। तो ये कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि सर्विस महंगी है। उन्होंने एक ये भी दिया है मेरे से विंडशील्ड वॉशर, उन्होंने कहा कि एक ये हमने डाल दिया है और एक आपका अगर वॉशर का वाइपर के उसका अंदर अगर आप डालें, पानी ख़त्म होने के बाद ये डाल देना, तो उससे क्या है शीशे के अंदर स्क्रैच वगैरह कम लगेंगी, यही सब है। तो ये था सेकंड सर्विस का एक्सपीरियंस। वैसे गाड़ी के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। एक मैंने इसके लिए कहा था कि इसका रिवर्स गियर कोई भी हो, ओरा नियोस वगैरह गाड़ियों के अंदर, हुंडई के अंदर ये रिवर्स गियर है ना, कई बार अटकता है, बहुत दिक्कत करता है। मतलब मैंने उनसे भी कहा, उन्होंने कहा मेरे पास भी यही गाड़ी है भाई, इसके अंदर भी थोड़ा सा अटकता है, इसको क्या करें, इसको पहले फर्स्ट गियर लगा के फिर रिवर्स करें, तब तो ये ठीक है। जिनके अंदर ऊपर उठा के लगता है ना, जैसे आई ट्वेंटी वगैरह के अंदर, वरना के अंदर, उनके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिसके अंदर ऐसे रिवर्स लगता है ना, फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन होता है, उसके अंदर आप ऐसे लगाते हैं ना तो वो अटक जाता है कई बार। तो ये तो छोटी मोटी दिक्कत है, कोई ऐसी बात नहीं है। गाड़ी वैसे कहीं से बजती नहीं है, मतलब लगता है जैसे बाकी गाड़ियों के अंदर देखते हैं तो गाड़ी बजने लग जाती है, लेकिन इसके अंदर फिट एंड फिनिश इतनी अच्छी है, कहीं से बजती नहीं है। डोर वगैरह इतने ठीक है, सारी चीज़ें ठीक है, बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यही था सेकंड सर्विस का एक्सपीरियंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, प्यार बनाए रखें। Thank you so much.